sports से जुड़ी किसी भी अपडेट के लिए स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब करें और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज को भी जरूर फॉलो करें।
तो इस ipl में पहली बार डबल हेडर यानी कि सुपर संडे हमारे और आपके लिए, और हमने खास इंतजाम किए हैं हमारे स्पोर्ट्स तक पर आप लोगों के लिए कि इस मैच से पहले, मैच के दौरान और मैच के बाद इसी तरह से हम परिवार की तरह एक दूसरे से बात करेंगे। कोई टीम जीत का जश्न मनाएगी और कोई हार का गम, लेकिन आप लोग हमारे साथ जुड़िए क्योंकि हम बातचीत करेंगे, आपके सवाल, आपकी राय भी ली जाती है। तो पहला मुकाबला जो है वो है साढ़े तीन बजे चेन्नई में। वो मुकाबला है RCB यानी कि बैंगलोर बनाम कोलकाता नाइट राइडर्स। दो ऐसी टीमें जो पिछले कुछ सालों से अपनी बेस्ट क्रिकेट तो नहीं खेली हैं, लेकिन बैंगलोर ने इस साल दोनों मैच जीते हैं और उस टीम में बैलेंस दिख रहा है, खासतौर से मैक्सवेल का जिस तरह से इस्तेमाल किया और जो आखिरी मैच वो जीते जहां मैक्सवेल ने अपने गेम के विपरीत जाते हुए संयम के साथ अपनी टीम को उस स्कोर तक पहुंचाया जहां वो लड़ सकते थे, और उसके बाद virat kohli की कप्तानी में RCB ने वो मैच जीता अपनी गेंदबाजी के बूते, जो उनकी किसी ज़माने में कमजोरी होती थी। तो बैंगलोर दोनों मैच जीत कर आ रहा है। वहां पर अगर आप कोलकाता की बात करें, उन्होंने शुरुआत ज़बरदस्त की थी। पहला मैच उन्होंने बड़ी आसानी से जीता जहां nitish rana और राहुल त्रिपाठी का उन्होंने इस्तेमाल किया, लेकिन दूसरे मैच में जो उनको जीतना चाहिए था शायद पोल खुल गई कोलकाता नाइट राइडर्स की, क्योंकि उनके दो बड़े बल्लेबाज, दो बड़े बल्लेबाज मॉर्गन और andre russel, वो दोनों मैचों में चले नहीं हैं। शुभमन गिल ने ऊपर से स्टार्ट्स दिए हैं लेकिन उसे बड़ी पारी में तब्दील नहीं कर पा रहे हैं। nitish rana ने भी दोनों पारियां तो खेली हैं, लेकिन अब सवाल यह है कि जब आप एंड अच्छा नहीं करते हैं तो फिर आपके पास इतने रन नहीं होते हैं। और जैसे मैंने कहा, कोलकाता के पास गेंदबाज ज़रूर हैं, लेकिन पिछला मैच जिस तरह से वो हारे तो सेल्फ डाउट्स उस ड्रेसिंग रूम में ज़रूर होंगे। virat kohli तो HATTRICK की तरफ बढ़ रहे हैं और विराट ने खुद से ये कहा है कि मैं ओपन करूंगा। हालांकि उन्होंने बहुत ज़्यादा बड़ी पारियां नहीं खेली है, मॉडरेट सक्सेस उनको मिली है, लेकिन मैक्सवेल का इस्तेमाल, ab de villiers का इस्तेमाल, उस टीम में डेप्थ दिख रही है। और अगर आप मुझसे पूछें, DAFA News पर जाकर अगर मुझे प्रिडिक्शंस करनी है तो मैं तो शायद बैंगलोर की जीत की प्रिडिक्शन करूंगा, आप भी कर सकते हैं। तमाम तरह की प्रिडिक्शंस हैं। मसलन एक तो ये कि उस मैच को जीतेगा कौन, क्या कोलकाता जीतेगा या बैंगलोर जीतेगा। फिर आप पावर प्ले में शर्त लगा सकते हैं कि बैंगलोर अपने पावर प्ले में कितने रन्स बनाएगा, कोलकाता अपने पावर प्ले में कितने रन्स बनाएगा। आप इस बात पर भी DAFA News पर जाकर प्रिडिक्शन कर सकते हैं कि इस मैच का, पूरे मैच का हाईएस्ट विकेट टेकर कौन होगा, सबसे ज्यादा छक्के कौन लगाएगा। और बड़ा सवाल जो हर बार पिछले डेढ़ साल से हम आपसे पूछते ही हैं, क्या क्या कल है वो दिन जहां virat kohli अपने सौ का सूखा खत्म करेंगे? क्या virat kohli सौ बना सकते हैं? हालांकि ये मुकाबला चेन्नई में खेला जा रहा है और वहां पर तो एक बल्लेबाज का सौ छोड़िए, टीमों के भी जो है डेढ़ सौ, पौने दो सौ के बीच रन बनते हैं। तो इस पर भी आप प्रिडिक्शन कर सकते हैं सबसे ज्यादा छक्के कौन मारेगा, वो शायद आपको दूसरे मैच में देखने को मिलेगा जो मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में खेला जाएगा। दिल्ली कैपिटल्स बनाम पंजाब। अब पंजाब एक मैच जीतकर एक मैच हार कर आ रहा है, दिल्ली एक मैच जीतकर एक मैच हार कर आ रहा है। और जो जो मैच इन्होंने जीता है उन्होंने दोनों ने बल्लेबाजी बड़ी जबरदस्त की है, लेकिन जो जो मैच ये दोनों हारे हैं उसमें इनकी बैटिंग फ्लॉप रही है। एक्चुअली देखा जाए तो दिल्ली कैपिटल्स और पंजाब की बैटिंग एक तरह की है, एक गियर में स्ट्रोक प्लेयर्स हैं और मुंबई की विकेटें उनको रास भी आती हैं। लेकिन पिछले दोनों मैचों में जो ये मुंबई में हुए हैं, जिसमें एक दिल्ली हारा एक पंजाब हारा, विकेट पे हल्का फुल्का घास था और तेज गेंदबाजों के लिए मददगार कंडीशंस में दोनों टीमों के जो बैट्समैन थे ऊपर से आउट होना शुरू हुए तो मध्यक्रम संभल ही नहीं पाया। दरअसल पंजाब जो हारा है चेन्नई से, वो तो कहते हैं ना ऐसी हार थी कि झंझोड़ के रख देती है आपके बैटिंग ऑर्डर को। दोनों के पास बल्लेबाज हैं, स्ट्रोक प्लेयर्स हैं, लेकिन दिल्ली ने पिछले मैच में जो रिस्क लिया था एक बैट्समैन कम खिलाने का, अब देखना यह होगा कि वो इस मैच में क्या करते हैं। क्या अभी भी वो हेटमायर, स्टीव स्मिथ और सैम बिलिंग्स को बाहर रखते हैं? क्या अभी भी वो एक कम बैट्समैन से खेलेंगे? पंजाब शायद बहुत ज़्यादा बदलाव नहीं करेगा अपनी टीम में, लेकिन वो ये चाहेगा कि राहुल, मयंक और chris gayle ऊपर से खेलें, क्योंकि जब ये ऊपर से खेलते हैं उनके पास नीचे ज़रूर बल्लेबाज हैं जो कंपेटिटिव स्कोर बना सकते हैं। लेकिन अगर आप मुझसे पूछें, favourites Delhi Capitals. Delhi Capitals में जिस तरह से वोक्स और रबाडा ने आकर गेंद किया है, किसी भी बैटिंग ऑर्डर को, टॉप ऑर्डर को वो हिला कर रख सकते हैं। लेकिन आप फिर जाइए DAFA News पर, DAFA News पर प्रेडिक्शंस कीजिए कि हाई स्कोरिंग मैच होने वाला है कि नहीं, यानी कि क्या इस मैच में साढ़े तीन सौ रन बनेंगे, क्या पौने चार सौ रन बनेंगे, या फिर चार सौ से ज्यादा रन बन सकते हैं, क्योंकि दोनों टीमों में स्ट्रोक प्लेयर्स हैं। इस पर भी निर्भर करेगा कि ये शनिवार शाम साढ़े सात बजे के इस मैच के लिए विकेट कैसी होगी वानखेड़े स्टेडियम में, क्या वो घास होगा या फिर परफेक्ट बैटिंग विकेट होगी। आप इस बात पर भी प्रेडिक्शन कर सकते हैं कि क्या इस मैच में कोई शतक लगाएगा, क्या इस मैच में rishabh pant सबसे ज्यादा छक्के मारेंगे, आ, या फिर दोनों टीमों के जो पावर प्ले में आ, एक पंजाब जहां राहुल और मयंक शायद ओपन करने आएंगे, या उधर से Prithvi Shaw और shikhar dhawan, ज्यादा रन कौन बनाएगा पावर प्ले में, इस बात पर भी आप DAFA News पर जाकर प्रेडिक्शन कर सकते हैं। लेकिन दोनों टीमें ऐसी हैं जो जारहाना खेल खेलती हैं, लेकिन इसमें एक रिस्क हो जाता है। तो ये दोनों टीमें जो एक्साइटिंग टीमें हैं, नॉर्थ की टीमें हैं, पंजाब और दिल्ली, इस मैच पर भी हमारी नजर रहेगी दरअसल दोनों मैचों पर। और आपको करना क्या है, आपको अभी से DAFA News पर जाना है, तमाम प्रेडिक्शंस आप अभी से कर दीजिए, तमाम प्रेडिक्शंस आप अभी से कर दीजिए, लेकिन sports tak के साथ आपको दोपहर से जुड़ना है। पौने तीन बजे से हम लाइव रहेंगे, पहले मैच से पहले, पहले मैच के दौरान, पहले मैच के बाद, दूसरे मैच से पहले, दूसरे मैच के दौरान और दूसरे मैच के बाद। खूब सारे शोज होंगे। sports tak को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट कर दीजिए।
sports से जुड़ी किसी भी अपडेट के लिए sports tak को सब्सक्राइब करें और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज को भी जरूर फॉलो करें।